ओम शांती 21 मई 2023 के अव्यक्त महवाक्य रिवाइज डेट 14 दिसंबर 1994 पहले एक नजर मुडली के मुख्य पोइंट्स पर बाप दद ने कहा दुनिया में कहते हैं रिचेस्ट इन द वर्ड लेकिन आप हो रिचेस्ट इन कल्प क्योंकि इस समय की तुम्हारी कमाई पूरा कल् साथ चलेगी तुम्हें तो सदा इसी निश्चे और नशे से रहना चाहिए जमा का खाता बढ़ाने के लिए सबसे सहज साधन हैं बस बिंदी लगाते जाओ आप भी बिंदी बाप भी बिंदी और ड्रामा में जो बीत गया उसको भी बिंदी लगाना है क्या क्यों कैसे ये क्वेश्चन मार्क की मात्रा या फुर आश्च्रिय की मात्रा इन में से किसी भी मात्रा की आवश्यक्ता नहीं हैं अगर बिंदी के बजाए और कोई मात्रा लगा देते हो तो सभी खजाने सफल के बजाए और सफलता वाले खाते में चले जाते हैं बाब ने कहा द्वापर यूग से व्यर्थ सुनने देखने और सोचने की आदत ऐसी पड़ गई है जो ना चाहते भी बच्चों को व्यर्थ आकरशित कर लेता है याद रखो तुम्हारे लिए एक एक सेकिंड का बहुत महत्व है चेक करना चाहिए एक घंटे के अंदर जो भी बोल बोले क्या हर बोल में आत्मिक भाव और शुब भावना रही अगर हर बोल में शुब भावना नहीं तो अवश्य माया की भावनाएं मिक्स हैं ऐसे ही बोल दिया अब ये भाशा बदली करो हर बोल समर्थ हो जिस बोल में किसी आत्म को प्राप्ती हो उसे कहेंगे समर्थ बोल और लास्ट में बापदद ने कहा ब्राहमन बच्चे दूसरों को समय का महत्व बहुत अच्छा सुनाते हैं संगम युग की महिमा भी बहुत बताते हैं तो स्वियम भी सदा समय के महत्व को सामने रखो समय से पहले ही स्रेष्ट प्राप्तियों का खाता फुल जमा कर लो और अब सुनते हैं मुडली को विस्तार से मुडली का सार समय संकल्प बोल दवरा कमाई जमा करने का अधार तीन बिंदी लगाना आज बाप ददा किस सभा में आए हैं ये सारी सभा किन आत्माओं की हैं बाप ददा देख रहे हैं कि हरे एक highest, richest हैं दुनिया वाले तो कहते हैं richest in the world लेकिन आप सभी हैं richest in कल्प इस समय का जमा किया हुआ खजाना सारा कल्प साथ में चलता है सारे कल्प में ऐसा कोई भी नहीं मिलेगा जो ये सोचे कि इस जनम में तो रिचेस्ट हूँ लेकिन भविश्य में भी अनेक जनम सहुकार से सहुकार रहेंगे और आप सभी निश्य और नशे से कहते हो कि हमारा ये खजाना अनेक जनम साथ रहेगा गयरंटी है ना तो ऐसा रिचेस्ट सारे कल्प में देखा तो आज बाप ददा अपने शाहन के भी शाह राजाओं के भी राजा बच्चों को देख रहे हैं एक एक दिन में कितनी कमाई जमा करते हो हिसाब निकालो जमा का खाता कितना तिवर गती से बढ़ता जा रहा है और बढ़ाने का साधन कितना सहज है इसमें मेहनत है क्या आपकी कमाई वजमा का खाता बढ़ने का सबसे सहज साधन है बिंदी लगाते जाओ और बढ़ाते जाओ आप भी बिंदी बाप भी बिंदी और ड्रामा में भी बीती को बिंदी लगाना तो कमाई का अधार है बिंदी लगाना और कोई मात्रा है ही नहीं क्या क्यों कैसे ये क्वेश्चन मार्क की मात्रा आश्चुरिय की मात्रा किसी की आवशक्ता नहीं है क्योंकि मास्टर नॉलेजफुल बन गए तो कैसे शब्द ऐसे में बदल गया बदल गया या अभी भी कैसे कैसे कहते हो पता नहीं ये शब्द संकल्प में भी बदल गय त्रिकाल दर्शी, ये स्वपन में भी नहीं सोच सकते, तो मुख से तो बोलने का सवाल ही नहीं है संगम पर सारा खेल ही तीन बिंदियों का है सबसे सहज बिंदी होती या कोश्चन मार्क सहज है बिंदी सहज है न, बिंदी लगाने में कितना टाइम लगता सेकंड से भी कम बिंदी लगाना आता है कि कलम खिसक जाती है कई बार बिंदी की बजाए कलम भी लंबी लकीर खीच लेती है बिंदी लगाने से एक सेकंड में आपके कितने खजाने बच जाते हैं खजानों की लिस्ट तो जानते हो न अगर बिंदी के बजाए और कोई मात्रा लगाती हो वो लग जाती है तो सोचो ग्यान का खजाना गया शक्तियों का खजाना गया गुणों का खजाना गया संकल्प का खजाना गया एनर्जी गई श्वास सफल के बजाए असफलता में गया समय गया कितना गया लंबी लिस्ट हो गई न तो ये कभी नहीं सोचो कि एक दो सेकिंड ही तो गया लेकिन एक सेकिंड में गवाया कितना एक सेकिंड भी कितना भारी हो गया हर समय अपने जमा का खाता बढ़ाते चलो कमाया क्या और गवाया क्या इन सभी खजानों में से कितने खजाने गवाई बाप ददा भी बच्चों के जमा के खाते चेक करते रहते हैं जब खाता देखते हैं तो मुस्कुराते हैं क्या देखते होंगे जो मुस्कुराते हैं अमरित वेले मिलन भी मनाते, रुह रिहान भी करते वायदे भी बहुत अच्छे करते कि ये करेंगे ये करेंगे बहुत अच्छी अच्छी बातें करते हैं लेकिन चलते चलते सारे दिन में कोई न कोई खजाना गवा भी देते हैं फिर आधार क्या बनाते हैं? बाप ददा को भी अपनी अच्छी अच्छी बातें सुनाने लगते हैं अगर व्यर्थ संकल्प चला तो क्या ये जमा हुआ या गवाया तो फिर बातें क्या करते हैं सिर्फ संकल्प में चलाना वो तो ठीक हो जाएगा बाप को भी दिलासे देते हैं कि ठीक हो जाएगा प्रुशार्थी है न सम्पुरण तो नहीं हुए है हो जाएगा तो बाप ददद कहते हैं कि ये गाह गाह के गीत सारे दिन में बहुत सुनते हैं लेकिन ये भी कब तक क्या अंत में संपुरन होना है कि बहुत काल के अभ्यास से बहुत काल का वर्षा पाना है वर्षा अभिनाशी चाहते हो संपुरन वर्षा चाहते हो कि अधूरा चलेगा और पुरशार्थ में अधूरा पुरशार्थ चलेगा तो पुरशार्थ के समय तो करेंगे देखेंगे बनेंगे करही लेंगे हो ही जाएगा ये सोचते हो और प्राप्ति के समय गेगे करेंगे उसमें तो सम्पूरन प्राप्ती चाहिए, सम्पूरन वर्षा चाहिए सभी लक्ष्मिनारण बनने में हाथ उठाते हो मालूम भी है कि लक्ष्मिनारण की भी आठ गदियां चलेंगी लेकिन हाथ तो लक्ष्मिनारण में उठाते होना तो लक्षमे नारेन का अर्थ है नमबर वन पास विद ओनर होना बाप दादा बच्चों की हिम्मत को देख कर खुश भी होते हैं राम सीता में कोई नहीं हाथ उठाता हिम्मत अच्छी है और हिम्मत वाले को मदद भी मिलती है सिर्फ पुरशार्थ के समय भी जैसे बाप की आगे संकल्प करते हो वैसे ही ये बोल और कर्म में लाओ बाप दाद ने देखा समय के खजाने का महत्व जितना रखना चाहते हैं उतना कई बच्चे नहीं रखते हैं एक दिन का भी चार्ट चेक करें तो मेजोरिटी का समय वेस्ट के खाते में जाता दिखाई देता है दौप्रकाल से व्यर्थ सुनने देखने और फिर सोचने की आदत ना चाहते भी आकरशित कर लेती है और इसी कारण समय का खजाना वेस्ट के खाते में चला जाता है पहले भी सुनाया कि सेकेंड का भी कितना महत्व है दूसरी बात मैजोरिटी व्यर्थ बोल में भी समय वेस्ट करते है एक घंटे के अंदर भी चेक करो कि जो भी बोल बोला हर बोल में आत्मिक भाव और शुब भावना है बोल से भाव और भावना दोनों अनुभव होती है अगर हर बोल में शुब भावना स्रेश्ट भावना नहीं है तो अवश्य माया की भावनाई है वो तो अनेक है इरशा, हशद, ग्रिना ये भावनाएं चाहे किसी भी परसंटेज में समाई हुई होती है कई बार बोल के टेप रिकोर्ड बापददा सुनते हैं हर एकी ओटोमेटिक टेप भरती जाती है और जिस घड़ी जिसकी भी सुनना चाहे वो सुन सकते हैं हर बोल का सार नहीं होता कई बार कहते भी हो मेरी भावना, मेरा भाव खराब नहीं था ऐसे ही निकल गया, वो बोल दिया लेकिन जिस बोल में आत्मिक भाव और शुब भावना नहीं वो किस खाते में जमा होगा वेस्ट में हुआ न, तो कमाई का खाता ज्यादा होगा या गवाने का खाता ज्यादा होगा ये तो गवाया न, तो बोल में भी गवाने का खाता ज्यादा होता है तो बोल को भी चेक करो, ऐसे ही बोल दिया, ये भाशा बदली करो समर्थ बोल का अर्थ ही है जिस बोल में किसी आत्म को प्राप्ति का भाव वसार हो अगर सार नहीं है तो जमा का खाता तो नहीं होगा न जितना एक दिन में जमा कर सकते हो तो बापदद ने देखा जितने के हिसाब से उतना नहीं है तो क्या करना पड़ेगा लक्ष्मिनारेण तो बनना ही है ना कि नहीं बने तो भी हर्जा नहीं पहले जन्म से लेकर स्रेष्ट प्रालब्द पानी है कि दूसरे तीसरे जन्म से शुरू करेंगे पहले जन्म में नहीं आओ, दूसरे तीसरे में आओ, पसंद है नहीं पसंद है ना तो इतना जमा का खाता है, अगर खाता कम जमा होगा तो प्रालब्द क्या खाएंगे, उतना ही खाएंगे जितना जमा किया है, तो आज बाप ददने सभी के जमा के खाते देखे, दूसरों को समय का महत्व बहुत अच्छा सुनाते हो संगम युग की महिमा कितनी अच्छी करते हो तो स्व्यम भी सदा समय के महत्व को सामने रखो समय के पहले अपने स्रेष्ट भाग्य के आधार से प्राप्तियों का खाता फुल जमा करो संगम युग के समय की विशेसा है कि तीनों रूप की प्राप्ति है एक वर्से के रूप में दूसरा पढ़ाई को सोर्स ओफ इनकम कहते हैं तो पढ़ाई की प्राप्ति की अधार से और तीसरा है वर्दान की रूप में वर्षा भी है, इनकम भी है और वर्दान भी है प्राप्ती बहुत भारी है, बहुत बड़ी है सर्फ संभालने वाले बनो वर्षा भी बेहद का है, इनकम भी बेहद की है और वर्दान भी बेहद के है कभी सोचा था कि रोज भगवान का वर्दान मिलेगा इतने वर्दान किसी को भी कभी भी नहीं मिल सकते लेकिन आप तो कहते हो हमारा तो अधिकार है वर्षे पर भी, पढ़ाई पर भी और वर्दान पर भी छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी है तीनों ही संबंद से तीनों के उपर अपना अधिकार प्राप्त कर लिया ना सभी फकुर से कहते हैं बाप मेरा है ये कहते हो क्या कि मेरा नहीं है, तेरा है हमारे लिए बाप पढ़ाने आते हैं ये समझते हो ना, तो पढ़ाई पर अधिकार है ना और वर्दाता के पास वर्दान है ही किसके लिए हर एक सोचता है कि मेरे लिए ही वर्दाता बाप है तो तीनों पर अधिकार हैं कहने में तो बहुत सधारिन है इसलिए तो दुनिया वाले हस्ते हैं कि हैं क्या और कहते क्या हैं तो अधिकार को सदा स्मृती में रख कदम उठ इमर्ज रूप में रखो मर्ज रूप में नहीं हैं तो ब्रह्मा कुमार हैं ही बाबा के ऐसे नहीं इमर्ज रूप में मन में बुद्धी में कर्म में इमर्ज रखो मन में ये संकल्प इमर्ज हो कि मैं ये हूं बुद्धी में स्मृती स्वरूप हो और कर्म में अधिकारी के निश्चे और नशे से हर कर्म हो ऐसे नहीं अमरित्वेले तो इमर्ज रहता है फिर सारे दिन में मर्ज हो जाता है नहीं सदा इमर्ज रूप में रहे तो जमा का खाता बढ़ाओ तिवर गती से बढ़ाना धीला ढाला नहीं करना क्योंकि समय आप मास्टर रचैता के लिए रुका हुआ है अभी भी प्रकृती को ओडर करें तो क्या नहीं कर सकती है अगर पांचों ही तत्व हलचल मचाना शुरू कर दें तो क्या नहीं हो सकता और कितने में हो सकता तो समय प्रकृती और माया विदाई के लिए इंतजार कर रही है आप संपुरंता की बधाईया मनाओ तो वो विदाई लेकर ही जाएगी माया भी देखती है अभी ये तयार नहीं है तो चांस लेती रहती है प्रकृती को ओर्डर करें पुरुष तयार है प्रकृती तो तयार हो जाएगी ओर्डर करें कि ज्यान सरोवर तयार हो पीछे ओर्डर करें ऐसे एवर रेडी हो कि रेडी हो शक्तियां एवर रेडी हैं सम्पूरन हो गए थोड़ों को तो एवर रेडी नहीं कहेंगे न ये सोचो, चेक करो कि अगर इस घड़ी भी महाविनाश हो जाए तो अपनी तस्वीर देखो नौलिज की आइने में कि मैं क्या बनूँगा आइना तो सब के पास है ना क्लियर है ना तो अपने तकदीर की तस्वीर देखो बाप को क्या टाइम लगेगा जब ब्रह्मा के लिए गायन है कि संकल्प से स्रिष्टी रचली तो क्या संकल्प से विनाश नहीं हो सकता बाप जानते हैं राजधानी चलनी है तो उसमें एक ब्रह्मा क्या करेगा साथी चाहिए ना तो ब्रह्मा बाप भी आप साथियों के लिए रुके हुए है तो बाप सभी बच्चों से प्रश्न करते हैं बच्चे तो बाप से प्रश्न बहुत कर चुके अभी बाप बच्चों से प्रश्न करते हैं कि डेट फिक्स करो सभी काम की डेट फिक्स करते हो न, तो इसकी भी डेट फिक्स करो इसका भी मूरत होना है न, ग्यान सरोवर की भी डेट फिक्स है, होस्पिटल की भी डेट फिक्स है इसकी डेट क्या है? ये किसको फिक्स करनी है? बाप को नहीं करनी है ये बाप ने आप बच्चों के हाथ में दिया है कोई काम तो आप भी करेंगे कि सब बाप करेंगे डेट फिक्स का प्रोग्रेम बनाना अच्छा, नए बच्चों को देखते हुए देखो, आप नए नए बच्चे जो आए हैं आप से सब का कितना प्यार है पहला चांस आप सब को ही देते हैं सब खुश राजी हैं कितने पैर प्रिथ्वी मिली हैं दो पैर या तीन पैर तो बच्चों ने कह दो पैर बाबा केहते, दो पैर में भी राजी तो हो तकलीफ तो नहीं है न खाना पीना तो अच्छा मिल रहा है न मेले में ऐसी पालना और कोई की हो नहीं सकती मेले देखे है न ऐसा ब्रह्मा भोजन ऐसा परमात्म परिवार कहां मिलता है सर्दी लगती है मौसम की भी मिठाई होती है तो ये सर्दी भी मौसम की मिठाई है मिठाई तो खानी चाहिए न सबको शालों की सोगात तो मिलती है न कोई मेले में ऐसी सोगात मिलती है या खाली होकर आते हो अच्छा नयों की दिल पूरी हुई मधुबन देख लिया पहले स्वपन में था अभी साकार में हो गया कितना भी स्थान बढ़ाएंगे लेकिन कम होना ही है क्यों सोचो अभी नौ लाख जमा हुए है पहले जन्म की संख्या ही तयार नहीं हुई है वो तो होनी है न कितने मकान बनाएंगे कितने ग्यान सरोवर बनाएंगे सभी कहते हैं संख्या बढ़ाओ जितनी संख्या बढ़ाएंगे उतनी संख्या दूसरे वर्ष और हो जाएगी तो क्या करेंगे जितना मिले उतने मेरा जीरो हो मेला भी करना है न, तलह ती में ब्राह्मनों का विशाल संगठन होना है बाबा ने का ये तो मेले में आने नहीं है, ये तो आ गए दूसरों के लिए इतना बड़ा मेला पसंद है, दस हजार सुएंगे, भीड नहीं हो जाएगी ये तो समझते हैं हमको तो चांस मिलना नहीं है इंतजार की घड़िया भी प्यारी होती है एक साल के बाद जाना है ये इंतजार होता है न तो इंतजार में पुरुशार्थ कितना अच्छा चलता है और जब होकर चले जाएंगे तो देख लिया फिर क्या होगा फिर अलबेला पनाएगा नहीं आएगा और आगे बढ़ेंगे ये भी ड्रामा में जो विधी बनी है वो बहुत ही फायदे वाली है एक साल में पक्के तो हो जाते हो न नहीं तो कच्चे कच्चे आजाते फिर युद्ध करनी पड़ती हर साल में आपके यहां मधुबन में इंटरनेशनल मेले कितने लगते हैं अभी भी ये मेला क्या है इंटरनेशनल है न देश विदेश सब तरफ के है न दुनिया वाले तो सोचते हैं इंटरनेशनल प्रोग्रेम पांच साल में एक किया तो बहुत कर लिया और मधुबन में कितने होते हैं पता पढ़ता हैं इंटरनेशनल मेला हो गया और सब खुश मज़ा आता है ना लेकिन आना टर्ण पर अभी तो देखो दस हजार में भी टेंट तो मिलेगा ना आखिर में ये सब साधन समाप्त हो जाएंगे सारे आबू के पाहडों को सोने के सान बना लो तो कितने रह सकते हैं अच्छा चारों और के हाईस्ट और रिचस्ट स्रेष्ट आत्माओं को हर खजानों के मालिक संपन्न आत्माओं को सदा स्विम को अबर रेडी बनाने वाले तिवर पुरशारती आत्माओं को सदा समय संकल्प बोल दवारा स्रेष्ट कमाई का खाता जमा करने वाले अती समी पात्माओं को बाप दद का याद प्यार और नमस्से रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दद को नमस्से नमस्से गुड मौर्णिंग दादी जी से सब सहज चल रहा है ना मेला चल रहा है या खेल चल रहा है संतुष्टता का खेल चल रहा है संतुष्ट करने वाले संतुष्ट करते हैं और संतुष्ट होने वाले संतुष्ट होते हैं ये संतुष्टता का खेल सभी को प्यारा लगता है और सब ठीक है तो कहा तलहटी में दो टर्न का सोचा है बाब ने कहा पहले लिस्ट देखो पीछे दो बारी भी होगा तो कोई बात नहीं बाप बच्चों की सब आशाएं पूर्ण करता है बाप को आने में तो कोई तकलीफ नहीं है न चाहे मधुबन पांडव भवन में आए चाहे तलहटी में आए उनको आने में कोई तकलीफ नहीं है तकलीफ तो बच्चों को है लेकिन वो तकलीफ नहीं लगती जब बच्चे हिम्मत रखते हैं कि हमारे लिए तकलीफ नहीं है मनोरंजन है तो बाप को तो तन में ही आना है ना बस संगम पर करना ही क्या है मेला और खेला सेवा है खेल मेला मनाओ और सेवा का खेल करो और क्या करना है खाओ पियो ब्रह्मा भोजन खाओ अच्छा, वर्दान, बाबा शब्द की डायमंड की अर्था चाबी दवरा सर्व खजाने प्राप्त करने वाले परमात्मस नही भव बाबा शब्द की डायमंड की डायमंड चाबी दवरा सर्व खजाने प्राप्त करने वाले परमात्मस नही भव जो परमात्मस नही बच्चे हैं उन्हें बाप ददा एक डायमंड शब्द की बहुत बढ़िया सोगात देते हैं वे शब्द है बाबा, इस चाबी को सदा साथ रखो तो सर्व खजानों की प्राप्ति हो जाएगी, इस चाबी की की चेन है सदा सर्व संबंधों से स्मृति स्वरूप रहना, साथ साथ प्रतिग्या के कंगन और सर्व गुणों के श्रिंगार से सजे सजाए रहो, तब विश के आगे फरिस्ते रूप वदेव रूप में प्रख्यात होंगे, स्लोगन बीती को पास करके बाप ददा के पास रहो तो पास विद अनर बन जाएंगे, सुचना, आज मास का तीसरा रविवार है, सभी राच योगी तपस्वी भाई बहने, साएं साड़े छे से साड़े साथ बजे तक, विशेस योग अभ्यास के समय, मास्टर सर्व शक्तिवान के शक्ति शाली स्वरूप में सित्त हो, सर्व शक्तियों का महादान करें, दुखियों की पुकार सुनें, उपकार करें, अ सर्व शक्तिव, ye discerned, ऍनी जSaथ बाच जाली सी टेस कारें, सबल्दार शक्तिम पुकार करें, तककि का शक्ति शक्तियों कारें, झाली साजय की पुकार करें.